Hey guys, welcome to my channel और मैं श्वेता आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं ये दिखाने जा रही हूँ ब्लैक Smokey आइज बहुत ही आसानी से घर पे हम कैसे कर सकते हैं। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन अगर आपको अच्छा लगे तो please like share and subscribe करना मत भूलिएगा। मैं ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो लाती रहूँगी आप लोगों के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें आईब्रो डिफाइन करना है। तो आईब्रो डिफाइन करने के लिए मैंने एल ए कलर का ब्राउन आईब्रो पेंसिल यूज़ किया है। बस खाली जगहों को भरे, ज़्यादा लंबा नहीं करना है। और इसके पीछे जो ब्रश होता है उस ब्रश से अच्छे से मिला लें, क्योंकि कहीं भी एक जगह प्रोडक्ट इकट्ठा ना हो। अब इसके बाद मैं कंसीलर लगाऊंगी। तो कंसीलर हमें आईलिड पे भी लगानी है और आईब्रो के ऊपर भी लगाना है। तो कंसीलर के मैं, के लिए मैंने एन वाई बे का कंसीलर यूज़ किया है। ऊपर और नीचे दोनों तरफ लगाने से हमारा जो आईब्रो है वो भी साफ नज़र आता है। और आईलिड पे हम लोग इसलिए लगाते हैं कि हमारा एक बेस हो जाता है, आई शेडो बेस हो जाता है। इससे बहुत ही अच्छे से आपका जो भी मेकअप है, आई शेडो जो हम लगाएंगे वो बहुत अच्छे से उभर के आएगा। अब कंसीलर मिलाने के लिए आप उंगलियों का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, जैसे मैं फिंगर से मिला रही हूँ, देखिए। अब इसे सेट करने के लिए मैं ग्लैम 21 का कॉम्पैक्ट पाउडर यूज़ करूँगी। देखिए अब सेट हो गया। अब हम eye makeup स्टार्ट करेंगे। एक मैंने eye makeup कर लिया है, दूसरी मैं आपको अच्छे से दिखा रही हूँ क्योंकि दोनों दिखाती थोड़ा लंबा हो जाता है, ठीक है। अब आईलिड पे ऊपर तक नहीं जाना है, क्रीज तक, नीचे ही जैसे मैंने दिखाया ऐसे ही आपको kajal लगा लेनी है। अब, अब इसे अच्छे से मिलाने के लिए हम लोग ब्लेंडिंग ब्रश का यूज़ करेंगे। इसके लिए मैंने ये पेंसिल ब्रश लिया है, ठीक है। इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब जो इसका लास्ट है, क्रीज एरिया पे जब हम जाएंगे तो इसको स्मोकी लुक देना है। तो स्मोकी लुक देने के लिए मैंने हेक्सिया ब्यूटी का आई शेडो पैलेट यूज़ किया है, उसमें से मैंने ब्राउन कलर लिया है, ठीक है। जब ब्लैक पूरा डीप और उसके ऊपर जब ब्राउन आता है तो वो स्मोकी लुक देता है, ठीक है। तो उसको करने के लिए हम लोग ब्राउन, ब्राउन कलर का यूज़ करेंगे। अब इसे मिलाने के लिए मैंने ब्लेंडिंग ब्रश का यूज़ किया है, ये बड़ा वाला ब्लेंडिंग ब्रश है। इसको अच्छे से ब्लेंड करना है, जितने अच्छे से आप ब्लेंड करेंगे उतना अच्छा लुक आएगा। अब जहाँ पर ब्लैक कलर है उस पर ब्लैक आई शेडो और ऊपर में ब्राउन आई शेडो, ठीक है। इसको अच्छे से स्मश करेंगे, खूब अच्छे से ब्लेंड करेंगे। अब देखिए इस आंखों में मेरा ब्लैक कलर थोड़ा कम लग रहा था तो मैंने उस पर kajal लगाया, उसके बाद ब्लैक आई शेडो लगाया और उसके बाद क्रीज पर मैंने ब्राउन कलर दिया। बस इतना सा आपको करना है, बस ब्लेंडिंग अच्छे से करनी है, आपका स्मो-, स्मोकी आई लुक तैयार हो जाएगा। अब हम आंखों के ऊपर आईलिड पे करेंगे तो नीचे भी करना बनता है, क्योंकि फिर नीचे नहीं करेंगे तो फिर आपका आंख दबा दबा सा लगेगा। तो उसके लिए अब हम नीचे का आ, स्टार्ट करेंगे आई का मेकअप। तो सबसे पहले हमें उसके नीचे आपको कंसीलर लगानी है, कंसीलर वही एन वाई बे की है। और इसे सेट करने के लिए मैं ग्लैम 21 का आ, फेस पाउडर यूज़ करूँगी।
अगर आपको मेरे समझाने का तरीका या अच्छा लग रहा होगा या वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो आप लोगों के लिए लाती रहूँगी, ठीक है? तो मैं ये फेस पाउडर से मैंने इसे अच्छे से सेट कर दिया। अब वाटर लाइन पे अच्छे से अब देखिए इसे मिलाने के लिए मैंने ब्रश का यूज़ किया है, ब्रश से भी अच्छे से मैंने इसे मिला दिया। अब वाटर लाइन पे हम kajal लगाएंगे। kajal के लिए मैंने नायका का kajal यूज़ किया है। अब इसे हल्का सा स्मच करेंगे, ठीक है, प्लेन ब्रश से उसे स्मच कर लेंगे। और फिर जो हमने स्मोकी आई लुक में सबसे ऊपर ब्राउन कलर जो दिया था वही इसके हल्का सा नीचे हमें ब्लेंड करना है, ठीक है। eye makeup ऑलमोस्ट तैयार है, रेडी ही है, लेकिन फिर हमें मुझे आई लाइनर भी इसमें लगाना था, तो मैंने लैक्मे का ये आई लाइनर यूज़ किया है। अच्छे से विंग्स वाले लाइनर लगा लीजिए, आपका मन है तो लगा सकते हैं, नहीं तो ये ऐसे भी अच्छा लगता है, लेकिन मैं आपको लगा करके दिखा रही हूँ। गाइज़ अगर आप लोगों को हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा, अच्छा लगे तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, और आगे आपको कैसी वीडियो चाहिए वो भी मुझे बताइएगा, मैं कोशिश करूँगी ये करने के लिए। अब लेसेस कर लिया मैंने, अब इस पर मैं मस्करा लगाऊंगी। मस्करा के लिए मैंने मेबलिन का हाइपर कर्ल मस्करा यूज़ किया है। मैंने कोशिश किया है सबका स्क्रीनशॉट आपको इसके साथ ही लगा दूँ, आप चेक कर लीजिएगा। अब ब्रो बोन पे मैंने हाइलाइटर लगाया, ये मैंने सिवाना का हाइलाइटर लगाया है, गोल्ड कलर। एक्चुअली ये टूट गया था, इसे मैंने डिब्बे में भर के रखा है, इसलिए आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। अब मैं हल्का सा आपको मेकअप दिखा देती हूँ। बस मैंने हल्का सा आपको फाउंडेशन लगाया, लैक्मे का ये फाउंडेशन है, और इसके ऊपर मैंने वही फेस पाउडर लगाया है ग्लैम 21 का। आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप आराम से उस चेहरे पर अप्लाई कर सकते हैं। हल्का सा मैंने पाउडर कंटूरिंग की है, कलर एसेंस की एक पाउडर कंटूर है मेरे पास, इसे अच्छे से कर ले। फिर मैं लिप ये लिप कलर यूज़ कर रही हूँ, ये मैटमी का है। आपको जो भी कलर पसंद आए आप इसके साथ आप कर सकते हैं, लगा सकते हैं। ऑलमोस्ट ये कंप्लीट है आपका ये लुक। I hope guys ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अब मैं आपको दिखा रही हूँ इसका फाइनल लुक, यही है इसका फाइनल लुक। आपको मन करे आराम से आप हाइलाइटर वगैरह या प्लस कुछ अप्लाई कर सकते हैं। और अच्छा लगे तो लाइक करना मत भूलिएगा। मैं मिलती हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।